नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AMIT GS CENTER में। दोस्तों मैं हूं अमित और आज की इस वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं moter vahan adhiniyam 1988 और moter vahan adhiniyam 2019, ठीक है। इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों की एक सीरीज, जिसमें लगभग चार या पाँच वीडियो आपके शामिल होंगे, ठीक है। तो आज उसकी पहली वीडियो है, तो आप लोग बने रहिएगा शुरू से अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली हर एक महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। और PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का जो पहला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत का पहला मोटर यान अधिनियम कौन सा आया था, ठीक है। स्वतंत्र भारत का पहला, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहला मोटर वाहन अधिनियम कब आया था, ठीक है। ऑप्शन है हमारे पास मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ चौदह, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी और मोटर यान अधिनियम दो हज़ार उन्नीस। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर वन जो है ये तो हो ही नहीं सकता है, आज़ादी का, आज़ादी के पहले का ये अधिनियम आया था, ठीक है। और मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ चौदह ये भी पहले ही आया था, ठीक है। और मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी ये जो है ऑप्शन नंबर थ्री जो है यहाँ पे करेक्ट होगा, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी, इसी को हम क्या बोलते हैं, motor vehicle act 1988, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न है, मोटर यान अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी ने किस अधिनियम का स्थान लिया था? ऑप्शन है moter vahan adhiniyam उन्नीस सौ चौदह, मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार उन्नीस, मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस और इनमें से कोई नहीं। तो किसका स्थान लिया था उन्नीस सौ अट्ठासी ने, ठीक है। तो ये लिया था moter vahan adhiniyam उन्नीस सौ उनतालीस का स्थान। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, यदि कोई नाबालिग एक्सीडेंट करता है तो उसके पेरेंट्स को कितने साल तक की सज़ा हो सकती है, ठीक है। तो आप अगर अपने बच्चों को गाड़ी चला चलाने के लिए देते हैं जो कि नाबालिग है, ठीक है, अट्ठारह साल से कम उम्र का है, तो उसको तो कुछ नहीं होगा, ठीक है, उसको चोट वोट आएंगी जो भी है। और लेकिन पेरेंट्स को जो है कितने साल की सज़ा हो सकती है, तो अधिकतम तीन साल की सज़ा हो सकती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, motor vehicle act यानी कि moter vahan act 1988 में नया संशोधन कब हुआ है? तो नया संशोधन हुआ है अभी अभी हाल ही में हुआ है दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, moter vahan adhiniyam 2019 कब लागू हुआ था?
ऑप्शन है 1 जुलाई 2019, 1 सितंबर 2019, 1 सितंबर 2020 और 1 जुलाई 2020 में। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो टू है यहाँ पर 1 सितंबर 2019 को ये लागू हुआ था। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, moter vahan adhiniyam 1988 में कुल कितने अध्याय हैं? ठीक है, तो इसमें अध्याय कितने हैं? तो इसमें जो अध्याय हैं आपके चौदह हैं। ठीक है, moter vahan adhiniyam 1988 में अध्याय की संख्या चौदह है। अगला प्रश्न, moter vahan adhiniyam 1988 में कुल कितनी धाराएं हैं? कितनी धाराएं हैं दोस्तों? तो यहाँ पर ऑप्शंस हैं 220, 320, 217, 110। तो कितनी धाराएं हैं? तो 217 धाराएं हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, moter vahan adhiniyam में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो कितनी है? वो है आपके दो। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, अनुसूचियों की संख्या कितनी है? दो है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, moter vahan adhiniyam 1988 के पहले अनुसूची में किसके बारे में बताया गया है? ठीक है, तो पहली अनुसूची, अभी मैंने आपको बताया ना दो अनुसूचियां हैं। ठीक है, तो दो दोनों अनुसूचियों में जो पहली अनुसूची है उसमें किसके बारे में बताया गया है? ऑप्शंस हैं मुआवजे के बारे में, यातायात चिन्हों के बारे में, उपरोक्त दोनों सही हैं और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो पहले अनुसूची में बताया गया है यातायात चिन्हों के बारे में। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, moter vahan adhiniyam 1988 के दूसरे अनुसूची में किसके बारे में उल्लेख किया गया है? ऑप्शन है यातायात सिंबल्स के बारे में, मुआवजे के बारे में, चालक के बारे में, गाड़ी रजिस्ट्रेशन के बारे में। तो मेरे दोस्तों यहाँ पर दूसरी जो अनुसूची है, ठीक है, टोटल दो ही अनुसूचियाँ हैं ना, तो दूसरी अनुसूची में बताया गया है मुआवजे के बारे में। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश कालीन motor vehicle act 1939 किस एक्ट का स्थान लिया था? ठीक है, तो ये किसका स्थान लिया था? अभी उन्नीस सौ उनतालीस का स्थान किसने लिया था? 1988 ने। ठीक है, और उन्नीस सौ उनतालीस ने किसका स्थान लिया था? तो वो लिया था आपका, यहाँ पे ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में दिए हुए हैं motor vehicle act 1914 और दूसरा है motor vehicle act 1938, तीसरा है motor vehicle act 1920 और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो है आपका motor vehicle act 1914 को। ठीक है, इसका स्थान लिया था। अगला प्रश्न देखते हैं, moter vahan adhiniyam 1988 का विस्तार कहाँ है? ठीक है, ऑप्शन है सभी राज्यों में, संपूर्ण भारत में, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में, इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है संपूर्ण भारत में। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, संपूर्ण भारत का मतलब कि जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है, जम्मू कश्मीर को लेके, लेह को लेके, जितने भी हैं सब सब में यानी कि संपूर्ण भारत में लागू होता है। अगला प्रश्न, moter vahan adhiniyam 1988 कब पारित हुआ था? ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन है 1 जुलाई 1989 में, 14 अक्टूबर 1988, 5 जुलाई 1989 और इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो moter vahan adhiniyam 1988 पारित और लागू होने में अंतर है। ठीक है, पारित हुआ था वो हुआ था आपका कब हुआ था? 14 अक्टूबर 1988 में। ठीक है, कब हुआ था? 14 अक्टूबर 1988 में ये अधिनियम पारित हुआ था, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? moter vahan adhiniyam 1988। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि moter vahan adhiniyam 1988 कब लागू हुआ था, ठीक है, तो वो कब लागू हुआ था? तो वो हुआ था 1 जुलाई उन्नीस सौ नवासी में। ठीक है, कब हुआ था? 1 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, यातायात नियमों को लागू करने का दायित्व निम्नलिखित में से किस पर होता है? किस पर होता है यातायात नियमों को लागू कराने का? तो यातायात नियमों को लागू कराने का दायित्व जो होता है वो होता है किस पर? पुलिस पर। ठीक है, चालान वही काटती है ना, तो पुलिस पर होती है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, मादक द्रव्य का सेवन करके मोटर वाहन चलाने पर कितने माह तक की सजा हो सकती है? ठीक है, दारू वारू पी के अगर हम गाड़ी चलाएं, ठीक है, तो कितने माह तक की सजा हो सकती है? हमारे पास ऑप्शन है 15 दिन, 1 माह, 6 माह, 12 दिन। ठीक है, तो कितने माह तक की? तो यहाँ पर 6 माह तक की सजा हो सकती है, जेल जा सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, moter vahan adhiniyam 1988 पूरे भारत में कब लागू हुआ था? ऑप्शन है 1 जनवरी 1989 में, 1 फरवरी 1989 में, 1 जून 1989 में और 1 जुलाई 1989 में। ठीक है, तो moter vahan adhiniyam 1988 आपको पहले भी एक प्रश्न में मैं बता चुका हूं कि कब लागू हुआ था, तो ये हुआ था 1 जुलाई उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, यानी कि 1 जुलाई 1989 में। ठीक है, ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, moter vahan adhiniyam 1988 की धारा 1 में क्या कहा गया है? ठीक है, तो आपको बताया था ना धाराएं कितनी है, 217 है। तो 217 में जो पहली धारा है, धारा 1 में क्या कहा गया है? ऑप्शंस यहाँ पर दिए हैं, संक्षिप्त नाम के बारे में, विस्तार के बारे में, अधिनियम लागू होने के बारे में, उपरोक्त सभी। ठीक है, तो धारा 1 कहता है, क्या कहता है? धारा 1 कहता है संक्षिप्त नाम के बारे में, मतलब कि जो वाहन अधिनियम है उसका नाम क्या होगा। ठीक है, उसके बाद विस्तार के बारे में, ठीक है, विस्तार यानी कि कहाँ कहाँ पर जो है ये अधिनियम लागू होंगे। ठीक है, उसके बाद अधिनियम लागू होने के बारे में, मतलब कि अधिनियम कब लागू होगा, ठीक है। तो अधिनियम कब लागू होता है? जब केंद्र सरकार क्या करती है, अधिसूचना जारी करती है, ठीक है। तो इसके बारे में तो यहाँ पे जो हम देख रहे हैं तीनों ऑप्शन यहाँ पे सही हैं, ठीक है। तो हम कौन सा ऑप्शन करेक्ट यहाँ पे करेंगे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार को हम टिक कर देंगे। क्या होगा? उपरोक्त सभी सही हैं, ठीक है। मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा एक में इन तीनों चीज़ों के बारे में बताया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा दो में किसका उल्लेख किया गया है, ठीक है। ऑप्शन है परिभाषाओं के बारे में, यातायात नियमों के बारे में, यातायात चिन्हों के बारे में और इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों यहाँ पे कौन सा ऑप्शन सही है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही है, ठीक है। परिभाषाओं के बारे में उल्लेख किया गया है, ठीक है। मतलब परिभाषा दिया गया है कि चालक किसको कहेंगे, गाड़ी चलाने वाले को परिभाषित किया गया है, ठीक है। मोटर व्हीकल किसको कहेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल किसको कहेंगे और ड्राइवर किसको कहेंगे, परिचालक किसको कहेंगे, ठीक है। भारी वाहन क्या है, हल्का वाहन क्या है, इनका सबका परिभाषा दिया गया है, ठीक है। नहीं तो क्या होता, हम कुछ भारी वाहन कहेंगे कि यहाँ एक पचास कुंटल वाले को हम भारी वाहन कहेंगे, दूसरा कोई और कुछ दस कुंटल वाले को कहेगा, तीसरा पंद्रह बीस कुंटल वाले को कहेगा, ठीक है। तो कोर्ट किसकी बात मानेगा, नहीं मानेगा ना। तो वो किसको पकड़ता है फिर, ये मोटर वाहन अधिनियम जो है उसमें जो परिभाषा दी गई है उसके अनुसार से चलता है, ठीक है। तो चलिए अब अगला प्रश्न देख लेते हैं। चालक के लाइसेंस की परिभाषा moter vahan act 1988 के किस धारा में उल्लेख किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए चालक के लाइसेंस की परिभाषा, चालक के लाइसेंस की परिभाषा कौन सी धारा में दी गई है, ठीक है। तो ये आपकी धारा किसमें दी गई है, तो धारा दो में इसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम के तहत भारी वाहन के श्रेणी में कौन से वाहन आते हैं, ठीक है। तो ये भी परिभाषा दिया गया है, परिभाषा में बताया गया है कौन से धारा में बताया गया है, वो परिभाषा कौन सी इसमें है, तो धारा टू में, ठीक है। तो अब धारा टू में भारी वाहन किसको कहा गया है, ठीक है, तो किसको कहा गया है, वो ऑप्शन नंबर तीन है यहाँ पर, बारह हज़ार किलोग्राम तक के या फिर बारह हज़ार किलोग्राम के वाहन को क्या कहा गया है, भारी वाहन के श्रेणी में रखा गया है, ठीक है। और हल्के वाहन के श्रेणी में किसको रखा गया है, साढ़े सात हज़ार किलोग्राम भार तक के जो वाहन हैं उनको हल्के वाहन की श्रेणी में रखा गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, किसी ड्राइवर से एक दिन में अधिकतम कितने घंटे का कार्य लिया जा सकता है? आठ घंटा सरकारी मानक के अनुसार सही है। इससे ज़्यादा अगर आप चलाते हैं तो क्या हो सकता है, आपको नींद आ, आ सकती है, थक जाएंगे, नींद आएगी और आप एक्सीडेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आठ घंटा यहाँ पर किया गया है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम के तहत हल्के वाहन की श्रेणी में कौन से वाहन आते हैं?
हल्के वाहन की श्रेणी में कौन से वाहन आते हैं, कितने भार के जो वाहन हैं वो हल्के वाहन के श्रेणी में आते हैं, अभी मैंने पिछले प्रश्न में बताया था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है आपका जिसका भार 7500 किलोग्राम से अधिक ना हो, ठीक है, वो हल्के वाहन की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। ये परिभाषा है, कौन से धारा में बोला गया है, धारा दो में बोला गया है, ठीक है। कौन से उसमें अधिनियम में, तो moter vahan adhiniyam 1988 और 2019 वाले में भी बोला गया, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे हम टिक कर लेते हैं, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, ई रिक्शा व ई गाड़ी को मोटर वाहन अधिनियम के किस धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया है, ठीक है। तो ई रिक्शा व ई गाड़ी को वाहन अधिनियम के किस धारा के अंतर्गत किया गया है, तो ये ऑप्शन नंबर थ्री है, धारा दो क के अंतर्गत इसको परिभाषित किया गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, किस धारा के अंतर्गत चालक लाइसेंस को अनिवार्य किया गया है? मतलब किस धारा ने कहा है कि आपको लाइसेंस आपके पास होना ज़रूरी है, आप बिना लाइसेंस के गाड़ी नहीं चला सकते हैं, अगर चलाएंगे तो आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी, आपको फाइन भरना पड़ेगा, ठीक है। तो किस धारा के अंतर्गत ये बोला गया है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो करेक्ट है, ठीक है, धारा तीन के अंतर्गत बोला गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, मोटर वाहन अधिनियम के तहत हल्के वाहन को चलाने के लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए, ठीक है। तो जो हल्के वाहन होते हैं उनको अगर चलाना है, ठीक है, सार्वजनिक जगह पर, ठीक है, सार्वजनिक जगह का मतलब रोड पे अगर आप चलाते हैं, ठीक है ना, तो आपकी आयु कितनी होनी चाहिए, कम से कम 18 वर्ष होनी चाहिए। 18 वर्ष से कम के अगर हैं आप तो आपके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, आपके पेरेंट्स के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो 18 है, ठीक है। 18 साल के बाद ही आप, आपको लाइसेंस जारी हो सकता है हल्के वाहन को चलाने के लिए, ठीक है। और भारी वाहन को चलाने के लिए कितनी न्यूनतम आयु होनी चाहिए, तो वो होनी चाहिए आपके 20 वर्ष, ठीक है। और जो इलेक्ट्रिक बाइक हैं, ठीक है, या फिर कह सकते हैं कि 50 सीसी से कम के जो गाड़ियां हैं, ठीक है, 50 सीसी से कम की जो हल्की छोटी गाड़ियां हैं उनको चलाने की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, 16 वर्ष होनी चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और मैं सेकंड पार्ट जल्दी ही लेके आऊँगा, हो सकता है कल या परसों में सेकेंड थर्ड फोर्थ एकदम सीरीज़ में एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, आप वहां से जाके सारे वीडियोज़ को देख सकेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।